नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, रूस यूक्रेन युद्ध से एक ऐसी खबर निकलकर सामने आई है जिसने सभी का दिमाग घुमा कर रख दिया है। दरअसल खबर यह है कि यूक्रेन ने कल दावा किया कि उसने रूस की छह हाइपरसोनिक मिसाइलें मारकर गिरा दी हैं और यकीन मानिए डिफेंस वर्ल्ड में पिछले 10 सालों की इसे सबसे बड़ी घटना बताया जा रहा है। इसका कारण यह है कि अब तक माना ही जाता था कि हाइपरसोनिक मिसाइलों को ना तो रोका जा सकता है, ना इन्हें डिटेक्ट किया जा सकता है और ना ही मारकर गिराया जा सकता है। यानी कि ये एक इनविंसिबल मिसाइल है जिसका मुकाबला आप कर ही नहीं सकते। लेकिन यूक्रेन इतिहास में पहला देश ऐसा बन चुका है जिसने हाइपरसोनिक मिसाइल मारकर गिराई है। और सबसे बड़ी बात, यूक्रेन ने एक नहीं, दो नहीं, सीधा आधा दर्जन यानी करीबन छह हाइपरसोनिक मिसाइलें मारकर गिरा दी हैं। और इस वीडियो में मैं आपको ये खबर तो बताऊंगा ही बहुत ही डिटेल से, यहां तक कि यूक्रेन ने जो सबूत दिखाए हैं वो भी आपके सामने पेश करूंगा। साथ ही ये भी बताऊंगा कि ये कब, कैसे और क्यों हुआ, सारी चीजें डिटेल से बताऊंगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है, एंड तक देखिएगा। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, जो खबर मैं आपको बताने जा रहा हूं वो कल सुबह करीबन डेढ़ बजे निकलकर सामने आई थी। उस समय यूक्रेन ने दावा किया कि रूस ने हमारी तरफ करीबन सात से लेकर आठ हाइपरसोनिक मिसाइलें फायर करी थी और ये सभी हाइपरसोनिक मिसाइलें हमारी राजधानी कीव की तरफ बढ़ रही थी। लेकिन इससे पहले कि ये हमारी राजधानी को हिट करती और तबाह करती, हमने पहले ही इन्हें डिटेक्ट करके हवा में ही मारकर गिरा दिया। और इस काम के लिए इन्होंने इस्तेमाल किया अमेरिका का एक गुप्त हथियार जिसका नाम है पैट्रियोट एयर डिफेंस सिस्टम। जी हां, आप जानकर हैरान होंगे कि जो पैट्रियोट एयर डिफेंस सिस्टम है दुनिया के पांच सबसे शक्तिशाली मोबाइल एयर डिफेंस सिस्टम की सूची में आता है। और बड़ी ही चुपचाप तरीके से अमेरिका ने एक एयर डिफेंस सिस्टम यूक्रेन को सौंप दिया था ताकि यूक्रेन अपनी राजधानी की सुरक्षा कर सके। और इसी एयर डिफेंस सिस्टम की मदद से यूक्रेन ने दावा किया है कि हमने करीबन छह के करीब हाइपरसोनिक मिसाइलें मारकर गिराई हैं। और बाद में इस दावे को दम तब मिला जब अमेरिकी अधिकारियों ने भी बताया कि जी हां, हमारे पैट्रियोट एयर डिफेंस सिस्टम का इस्तेमाल करते हुए यूक्रेन ने रूस की छह किंजल हाइपरसोनिक मारकर गिरा दी है। आपको बता दूं कि किंजल एक तीसरा वेरिएंट है रूस की हाइपरसोनिक मिसाइल का, जिसे आप लड़ाकू विमान से फायर कर सकते हो और ये जमीन पर अटैक करती है। अब आपका सवाल होगा कि यार अमेरिका और यूक्रेन का जो ये दावा है, क्या इसमें सच्चाई है? तो देखिए, मैंने कल से लेकर आज सुबह तक इस पर वीडियो नहीं बनाई थी क्योंकि मुझे इनके दावे पर भरोसा नहीं था। मैं इंतजार कर रहा था कि ये कोई ना कोई सबूत पेश करेंगे और इन्होंने सबूत पेश किया है और उसी सबूत ने इनकी दावे की पोल भी खोल दी है। दरअसल स्क्रीन पर आप ये फोटो देखिए, इसमें जो ये शख्स खड़े हैं ये यूक्रेन की राजधानी कीव के मेयर हैं और इस समय यूक्रेन की सेना की तरफ से रूस के खिलाफ लड़ रहे हैं, एक बड़े कमांडर की पोस्ट पर भी हैं।
इन्होंने दावा ये किया है यूक्रेन की तरफ से ये मिसाइलें दिखाते हुए कि जी देखिए, हमने वाकई में ही रूस की किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल मारकर गिरा दी है। इस फोटो को तमाम पश्चिमी देशों की मीडिया भी शेयर कर रही है, लेकिन बाद में उन्होंने इसे शेयर करना बंद कर दिया। क्यों? क्योंकि इसमें जो मिसाइल दिखाई जा रही थी ना, असल में वो मिसाइल है ही नहीं। दरअसल ये एक एम सीरीज का एम्यूनिशन है जिसे रॉकेट लॉन्चर की मदद से लॉन्च किया जाता है। इन्होंने एक एम्यूनिशन को मिसाइल का रूप बताकर इसका दावा पेश कर दिया और बाद में जब इनका भांडा फूटा तो पश्चिमी देशों की मीडिया ने भी इसे शेयर करना बंद कर दिया। इतना ही नहीं, आपकी तसल्ली के लिए मैं आपको साइड बाय साइड कंपेयर करके भी दिखा देता हूं। ऊपर की तरफ जो मिसाइल है ये एक किंजल हाइपरसोनिक मिसाइल है और जो नीचे है ये एम सीरीज का एम्यूनिशन है। सबसे पहले तो आप इनका टॉप देख लीजिए। जो किंजल मिसाइल होती है उसका टॉप बहुत ही पतला और लंबा होता है, क्योंकि हाइपरसोनिक मिसाइल का पर्पस होता है ज्यादा से ज्यादा रफ्तार पकड़ना और इसके लिए इसे हाईली एरोडायनामिक होना चाहिए ताकि हवा का ड्रैग इसे पीछे ना धकेले और ये आसानी से हाई स्पीड पर क्रूज कर सके। इसीलिए जो लोग दिखा रहे हैं कि इन्होंने हाइपरसोनिक मिसाइल मारकर गिरा दी है, वो सही तथ्य नहीं है, वो असल में एक रॉकेट है। और अंत में आपको ये भी बता दूं कि ना तो अमेरिका ने और ना ही यूक्रेन ने बताया है कि किस मैकेनिज्म के तहत इन्होंने इस हाइपरसोनिक मिसाइल को मारकर गिराया है। क्या इनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी है भी या नहीं, ऐसी कोई भी जानकारी नहीं दी है। ना ही इस फोटो के अलावा इन्होंने कोई सोर्स या किसी प्रकार का सबूत दिया है। यानी कि फिलहाल आप यही मानकर चलिए कि हाइपरसोनिक मिसाइल एक अजय मिसाइल है, इनविंसिबल है, उसे नहीं रोका जा सकता। हालांकि इस पर आगे जो भी अपडेट आएगा मैं आपको उससे अवगत करवाता रहूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.